Hello दोस्तों, welcome to OnlyIAS। CSAT एक ऐसा वर्ड जो पिछले कुछ पर्टिकुलर सालों के अंदर UPSC के एग्जाम में काफ़ी टफ स्टूडेंट्स के दिमाग में बन रहा है। अब कुछ स्टूडेंट्स होते हैं इंजीनियरिंग बैकग्राउंड के, अब उनको लगता है कि यार हम तो CSAT बड़े आराम से क्लियर कर लेंगे, राइट। पर काफ़ी बार ऐसा देखा गया है कि इंजीनियरिंग बैकग्राउंड होने के बावजूद भी काफ़ी स्टूडेंट्स CSAT में फेल होते हैं। इनफैक्ट पिछले सालों के अंदर तो मैंने ये भी देखा है कि एक स्टूडेंट आईआईटी दिल्ली से होने के बावजूद उनका पेपर वन क्लियर था, बट CSAT में अंदर उनके काफ़ी कम स्कोर थे, जिस वजह से वो अपना मेंस नहीं दे पाए। आप एक सैंपल यहाँ पर देख सकते हो CSAT का ही, ठीक है, जहाँ पर आप नोटिस करोगे कि 66 से भी नीचे मार्क्स आए हैं, जिसकी वजह से आपका क्वालिफिकेशन नहीं हो पा रहा। अब आज के लेक्चर में हम यही डिस्कस करने की कोशिश करेंगे कि CSAT फेल होने के पीछे के क्या कारण है एंड साथ ही साथ उन पर्टिकुलर चीज़ों को हम कैसे ठीक कर सकते हैं। देखो, कई बार क्या होता है ना, जब हम लगता है कि हम तो सर इंजीनियर हैं, हमने तो मैथ्स पढ़ा हुआ है अपने इंजीनियरिंग के अंदर ही, ठीक है, तो हमें लगता है कि यार हम तो आराम से कर लेंगे, पर एक्चुअल में ऐसा नहीं है। देखो, होता क्या है कि डेफिनेटली मैथ्स पढ़ा होता है, चाहे आप M one, M two, M three, आपके जो पहले तीन सेमेस्टर्स होते हैं उसमें आप मैथ्स के बारे में पढ़ते हो, पर ये जो मैथ्स आप यहाँ पढ़ रहे हो वर्सेस जो CSAT के अंदर मैथ्स आता है, ये बहुत डिफरेंट चीज़ें हैं। वहां पर आप पढ़ रहे हो डिफरेंशिएशन, इंटीग्रेशन, इस तरह की चीज़ें, कैलकुलस वगैरह आ रहा है, मेरे CSAT के अंदर जो टॉपिक्स हैं ये काफ़ी अलग हैं, ठीक है। तो मैथ्स और ये वाला मैथ्स दोनों अलग हैं। यहाँ पर हम CSAT के अंदर बात कर रहे हैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की, हम बात कर रहे हैं रीजनिंग की। तो ये चीज़ें हमें देखनी पड़ेंगी कि नहीं, मैथ्स मतलब बहुत अलग अलग चीज़ें होती हैं, ऐसा नहीं है कि दोनों चीज़ें सेम है। Plus at the same time हमारी कुछ अपनी खुद की स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेस होती हैं। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, मैं अपना केस आपको समझाता हूँ। देखो, मैं ना जब मैंने मैथ्स नहीं भी पढ़ा, मान लो इंजीनियरिंग के अंदर मैंने मैथ्स नहीं भी पढ़ा था, उससे पहले भी मेरे अंदर कुछ ऐसी एबिलिटीज थी जिस वजह से मेरी कैलकुलेशन हो गया, मुझे नंबर्स हो गया, इनके साथ काफ़ी अच्छे से मुझे ये चीज़ें पसंद थी। तो हुआ क्या, वो मेरी स्ट्रेंथ्स में ऑटोमेटिकली आ गया। ऑन द अदर हैंड जब मैं बात करता हूँ इंग्लिश की, तो वो मेरा थोड़ा वीक एरिया है, क्योंकि मुझे कभी इंटरेस्ट नहीं रहा कि पर्टिकुलर मैं नॉवेल्स को पढ़ूँ या इस तरह की चीज़ें करूँ। तो हर किसी का ना कुछ ना कुछ स्ट्रेंथ्स होती हैं, कुछ ना कुछ वीकनेस होती हैं। अगर आपका बैकग्राउंड है भी इंजीनियरिंग का या नहीं भी है, तब भी हो सकता है कि आपका शायद इंग्लिश की तरफ ज़्यादा इंटरेस्ट हो, हो सकता है कि आपका क्वांट की तरफ उतना इंटरेस्ट ना हो। तो हर पर्टिकुलर पर्सन की इररिस्पेक्टिव ऑफ their background उनकी कुछ ना कुछ स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस हो सकती हैं। और अगर आप इन पर्टिकुलर स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस को समझ जाओगे ना, तो CSAT क्लियर करने की तरफ थोड़ा और बढ़ पाओगे। जैसे ये देखो, ये पर्टिकुलर कैंडिडेट भी एक इंजीनियर ही थे, पर इनके बड़े ही कम मार्क्स आए हैं और इस वजह से ये मेंस नहीं दे पाए थे। इसके साथ ही कई बार ना बड़ा ही डर लगता है CSAT को सुन के, ठीक है ना। जैसे मैंने अभी स्टार्टिंग में बताया ना आपको कि पिछले दो तीन साल से थोड़ा टफ हो गया है, तो काफ़ी बार स्टूडेंट्स को लगता है यार कि CSAT पता नहीं कैसे हो पाएगा। तो इतना ज़्यादा डर बन जाता है ना कि कभी शायद CSAT की बुक्स को हम हाथ ही नहीं उठा पाते, ठीक है, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं वो कर ही नहीं पाते। उस वजह से क्या आ जाती है, एक तरह की एंग्जाइटी आ जाती है, ठीक है, डर बढ़ जाता है एंड उसकी वजह से परफॉर्मेंस इंपैक्ट होता है। मैं आपको एक एग्जांपल समझाता हूँ। एक ना बड़ा ही फेमस ग्राफ है एंग्जाइटी और परफॉर्मेंस का, ध्यान से इसको नोटिस करना।
अगर मान लो आपके अंदर किसी चीज़ की एंग्जाइटी बहुत ही कम है, तो कहने का मीनिंग क्या हुआ, आपके अंदर कोई भी इस तरह से ना एक, एक पुश नहीं मिल रहा, ठीक है, यहाँ पे बिल्कुल जीरो पुश है क्योंकि एंग्जाइटी ही नहीं है, आप उसको करने के लिए चाह ही नहीं रहे, तो परफॉर्मेंस तो नीचे होनी ही होनी है। ऑन द अदर हैंड मान लो आपकी एंग्जाइटी बहुत ही ज़्यादा है इस पर्टिकुलर साइड में, तो एंग्जाइटी बहुत ज़्यादा होती है ना, तो आप डर जाते हो, एक तरह का बर्नआउट फील करने लग जाते हो, एक तरह से आप टायर्ड फील करते हो, यहाँ पे एग्जॉशन हो जाती है, तो वहां पर भी परफॉर्मेंस नीचे आ जाती है। तो दरअसल में ना एक ग्राफ इस तरह से मूव करता है, ये जो पर्टिकुलर जगह है ना बीच में जहां थोड़ी सी एंग्जाइटी होती है एक सर्टेन लेवल की, वो आपको एक तरफ तो क्या करती है, पुश करती है कि नहीं यार मुझे और हार्ड वर्क करना है, प्लस साथ ही साथ आपको बर्नआउट से भी बचाती है। तो थोड़ी लेवल की एंग्जाइटी इज ओके, बहुत कम होएगी वो भी गलत है, बहुत ज्यादा होगी वो भी गलत है। तो एंग्जाइटी मैनेजमेंट भी इंपॉर्टेंट है ताकि आप CSAT के अंदर अच्छा कर पाओ। तो जरूरत क्या है, ना ही आपको ओवर कॉन्फिडेंट होना है कि भैया मैं तो इंजीनियरिंग से हूं मैं कर लूंगा आराम से, ये चीज भी गलत है। ऑन द अदर हैंड आपको अंडर कॉन्फिडेंट भी नहीं होना है, वो चीज भी गलत है। एक ऑप्टिमल बैलेंस यहाँ पे होना चाहिए। इसके साथ ही एक और रीजन कि काफी सारे इंजीनियर्स या नॉर्मल स्टूडेंट्स, बाकी जो नॉन इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स हैं वो CSAT नहीं क्लियर कर पाते, is the wrong selection of questions. कई बार क्या होता है, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ देखो, ये क्वेश्चन आया था अभी 2022 में, ये मान लो पांचवा क्वेश्चन था आपके एग्जाम के अंदर। तो कई बार ना क्या होता है, हम गलत क्वेश्चन को चूज कर लेते हैं। पहले तो देखो इस क्वेश्चन को पढ़ने में शायद आपको 2 से 3 मिनट लग जाए, फिर सॉल्व करने के अंदर 2-3 मिनट और लग जाए। तो क्या कर रहे हो यहाँ पे, आपने गलत क्वेश्चन को यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। टोटल 80 क्वेश्चन हैं, ठीक है, 200 मार्क्स का पेपर है। आपको जरूरी नहीं है कि हर क्वेश्चन को ही सॉल्व करना है, हमें टेक्निकली तो 66.66 मार्क्स ही चाहिए, ठीक है, इससे ज्यादा चाहिए, या फिर कह लो कि थोड़ा सेफ साइड रहने के लिए आपको 100 प्लस मार्क्स चाहिए। आपको 200 में से 200 थोड़ी लेके आने हैं कि हर क्वेश्चन अटेम्प्ट करना जरूरी है। तो वो चीज मत करो, पिक एंड चूज करना पड़ेगा, ठीक है। काफी बार ना मैंने स्टूडेंट्स को देखा है कि 80 क्वेश्चंस होते हैं, बहुत बार एग्जाम के बाद आके मुझे बोलते हैं कि सर जब मैं फिफ्टी फिफ्थ क्वेश्चन पे था ना, वहां पे टाइम अप हो गया, आखिरी के 25 क्वेश्चन में देख ही नहीं पाया। खुद सोचो कितना बुरा लगेगा। हो सकता था ना कि ये 25 क्वेश्चन आखिरी वाले बड़े आसान होते, पर हमने क्या किया, हमने रॉन्ग क्वेश्चंस को सिलेक्ट कर लिया, which led to a very wrong impact आपके CSAT का, उस वजह से आपका क्लियर नहीं कर पाए। सिमिलरली थोड़ा मिलता जुलता पॉइंट ही है कि टाइम बड़ा लगा दिया एक क्वेश्चन के ऊपर। कई बार पता क्या होता है, जैसे मान लो ये क्वेश्चन है, अब होता क्या है कि हो सकता है ये जो पर्टिकुलर टॉपिक है ये आपको बड़ा पसंद हो, ठीक है, जैसे होता है ना कि हर किसी का ना कोई ना कोई फेवरेट टॉपिक होता है। मान लो जैसे आपका permutation and combination favourite topic है, आप बहुत अच्छे हो परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन के अंदर, एग्जाम में क्वेश्चन देखते हो आपको लगता है यार ये तो मेरा सबसे स्ट्रॉन्ग एरिया है, ये तो क्वेश्चन मैं पक्का से करूंगा ही करूंगा। उस वजह से कई बार ना क्या होता है, आप ये चीज अपने दिल पे लगा लेते हो और होता क्या है, बहुत लंबा टाइम एक क्वेश्चन के ऊपर आप स्पेंड कर लेते हो। मान लो दो तीन क्वेश्चन, दो तीन मिनट लगे, आपसे क्वेश्चन नहीं हुआ, अब आप बट बट यहीं पे अटक गए हो। आप बोलते हो कि नहीं यार परमुटेशन कॉम्बिनेशन मेरा फेवरेट है, मैं तो करके ही रहूंगा इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को, चाहे जितना मर्जी टाइम लगे। यही एक मेजर चीज आपको इंपैक्ट कर देती है। ये जो दिल पे आपने इस बात को लगा लिया ना, ये आपको रोकेगा। क्यों रोकेगा? क्योंकि देखो, चाहे क्वेश्चन हो परमुटेशन कॉम्बिनेशन का, चाहे क्वेश्चन हो नंबर सिस्टम का, चाहे क्वेश्चन हो टाइम स्पीड डिस्टेंस का, है तो मार्क्स दोनों के सेम ही, तीनों पर्टिकुलर टॉपिक्स के मार्क्स का जो क्वेश्चन है वो तो सेम मार्क्स का ही है, ढाई मार्क्स का ही तो है क्वेश्चन वो, चाहे आप परमुटेशन कॉम्बिनेशन का करो या जिस मर्जी का करो। तो क्या फर्क पड़ता है कि आपने इजी क्वेश्चन सॉल्व करके ढाई मार्क्स अर्जित किए, मीडियम वाला करके किए या टफ वाला करके किए। ऐसा थोड़ी है कि कोई टफ क्वेश्चन करोगे तो कोई आपको मेडल दे देगा, नहीं, ऐसा थोड़ी है। तो इस वजह से आपको सिंगल क्वेश्चन के ऊपर एक्सेसिव टाइम लगाना भी गलत चीज हो सकती है। इसके साथ ही कई बार इंजीनियर्स या नॉन इंजीनियर्स भी CSAT नहीं क्लियर कर पाते due to time management and exam pressure. पता नहीं लगता कौन सा क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है कौन सा नहीं करना, एग्जाम के टाइम पे थोड़ा हड़बड़ी में रहते हैं, उस वजह से काफी बार इसके रिगार्डिंग भी इशू आ जाते हैं। तो इन सभी इश्यूज को हमें क्या करना है, थोड़ा सॉल्व करना है। तो तरीका क्या है, पहला तो सर ये कि हमें डिमांड समझनी पड़ेगी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के हिसाब से। पिछले कुछ सालों का जरा देखो कि क्या पैटर्न चल रहा है, कितने क्वेश्चन कहाँ से पूछे जा रहे हैं, किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, क्या इजी आ रहे हैं, टफ आ रहे हैं, मीडियम आ रहे हैं। तो अपनी स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस के हिसाब से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखो, फिर एक तरह की हम स्ट्रेटजी बनाएं। फिर उसके साथ ही ना माइक्रो टॉपिक्स के अंदर डिवाइड करो। कई बार पता क्या होता है, मैं आपको बताता हूँ, स्टूडेंट्स आते हैं मेरे पास, ठीक है, ऑफलाइन सेंटर्स जो हमारे हैं वहां पर कई बार मिलने आते हैं और बोलते हैं कि सर मुझे ना क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड नहीं आता, बोल देते हैं कि मुझे रीजनिंग नहीं आती, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन नहीं आती, इस तरह से ना बहुत ही बड़े बड़ी चीजें बोल देते हैं। पर देखो एक्चुअल में ऐसा नहीं है कि किसी को क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड नहीं आता, उसके अंदर भी ना माइक्रो टॉपिक्स में डिवाइड करो। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के बहुत सारे टॉपिक्स बन जाएंगे, जैसे टाइम स्पीड डिस्टेंस हो गया, टाइम एंड वर्क हो गया, नंबर सिस्टम हो गया, रिमाइंडर वाला टॉपिक हो गया, इस तरह से आपके परमुटेशन कॉम्बिनेशन ऐसे बहुत सारे टॉपिक्स बन जाएंगे। अब ऐसा हो सकता है कि भैया आप टाइम स्पीड डिस्टेंस में अच्छे हो पर टाइम एंड वर्क आपका खराब हो, नंबर सिस्टम में अच्छे हो शायद रिमाइंडर वाला टॉपिक खराब हो। तो इस तरह से ना आपको प्रॉपरली पता लग जाएगा कि यार मेरे ना क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड मेरा खराब नहीं है, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के मेरे पांच टॉपिक्स वीक चल रहे हैं, बाकी टॉपिक्स तो मेरे ठीक है। तो यहाँ पर आपने जब माइक्रो टॉपिक्स के अंदर उसको किया ना, उसको सेपरेट किया, उसके बेस पे आपको पता लग पाया कि हाँ यार मुझे इन चीज़ों पे वर्क करना है और इन चीज़ों पे तो मैं ऑलरेडी अच्छा हूँ। तो जब आपको एक डायरेक्शन मिल नहीं मिलेगी ना, तब तक आप इसमें इंप्रूव नहीं कर सकते, और माइक्रो टॉपिक्स के अंदर चीज़ों को डिवाइड करना ही आपको सही डायरेक्शन में लेके जाने वाला है। उसी तरह से कॉन्सेप्ट प्लस फॉर्मूला दोनों का कॉम्बिनेशन लेके चलो। कई बार स्टूडेंट्स क्या होता है ना, फॉर्मूला के ऊपर इतना भागने लग जाते हैं ना कि कॉन्सेप्ट नहीं समझते। कई बार ऑन द अदर हैंड हमारे लिए फॉर्मूला भी इंपॉर्टेंट होता है, तो दोनों का एक बैलेंस बना के चलो, पहले कॉन्सेप्ट समझो, फिर अगर फॉर्मूला को आपको याद भी करना है तो उसको याद कर लो, पर कॉन्सेप्ट समझ के करो।
ठीक है। साथ में ही क्वेश्चन सिलेक्शन बहुत ध्यान से चूज करना है। जरूरी नहीं है कि हर क्वेश्चन सॉल्व करना ही करना है, ऐसा नहीं है कि टफ क्वेश्चन को सॉल्व करना जरूरी है, नहीं, हर क्वेश्चन के सेम मार्क्स हैं, तो ध्यान से क्वेश्चन को सिलेक्ट करो। और अगर आपकी तैयारी अच्छी है ना तो आपको पता लग जाएगा कि कौन सा क्वेश्चन सिलेक्ट करना है कौन सा नहीं करना। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। मान लो आपका पेपर आपने उठाया, पहला क्वेश्चन देखा, आपको ना अगर आपकी तैयारी अच्छी है आपको पढ़ते सार ही पता लग जाएगा कि यार ये वाला क्वेश्चन तो ना टफ है, या फिर इसमें तो मुझे सॉल्व करने में दो से तीन मिनट लग जाएंगे, तो आप अभी इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं करोगे। फिर दूसरे क्वेश्चन की तरफ चलो, पढ़ते सार ही आपको दस सेकंड में पता लग जाएगा कि यार ये तो ईजी लग रहा है, ये क्वेश्चन तो मैं पैंतालीस सेकंड में कर लूंगा, आप फटाफट उस क्वेश्चन को कर लोगे। इस तरह से ना अगर आप इस तरह से राउंड बेसिस के ऊपर अपने एग्जाम को अटेम्प्ट करोगे, ट्रस्ट मी कोई भी ईजी क्वेश्चन आपका कभी छूटेगा नहीं, अच्छे से टाइम मैनेज कर पाओगे एंड मार्क्स भी अच्छे आ पाएंगे। फिर जब सेकंड राउंड में आना है तब इस क्वेश्चन को देख लेना जो टफ वाले क्वेश्चन थे। तो इंश्योर क्या करना है, ईजी क्वेश्चन कोई नहीं छोड़ना। साथ के साथ ही इमोशनल अटैचमेंट कि ये टॉपिक मेरा फेवरेट है, इसको मैंने करना ही करना है, ये चीजों को भी अपने साथ से हटाओ। एंड लास्टली अच्छे से मॉक टेस्ट दो, ठीक है। डायरेक्टली जाके एग्जाम में अगर आप सीधा जाके देने लग जाओगे ना तो मुश्किल आएगी, ठीक है। आप नोटिस करते हो ना कैसे, अगर मान लो इंडियन क्रिकेट टीम है मान लो, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया जाती है मान लो, अगर मैच खेलने जाना है ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, तो पहले जाके ना थोड़ा प्रैक्टिस करी जाती है वहां पे, जब पहले जाके वहां पे कुछ वहां की पिच देखी जाती है, कितना वेदर है, सारी चीजें। तो यही सेम चीज आपको मॉक टेस्ट हेल्प करती है। डायरेक्टली CSAT के UPSC में जाके सीधा CSAT का पेपर अटेम्प्ट करोगे तो मुश्किल आएगी। कुछ पर्टिकुलर मॉक टेस्ट जरूर देने चाहिए आपको, ताकि इंश्योर किया जा पाए कि आप, आपको पता लग पाए कि यार मैं चीज़ों में अच्छा हूँ नहीं हूँ, टाइम मैनेजमेंट ठीक है या नहीं है, क्वेश्चन को पिक एंड चूज करना आता है या नहीं आता, इमोशनली अटैच तो नहीं हो जाता। ये सारी गलतियां जहाँ जो करनी है ना मॉक टेस्ट में कर लेना। फाइनल बैटल के अंदर मुझे ये गलतियां आप सबसे नहीं चाहिए। आई होप आपको आज के लेक्चर से समझ आया होगा कि जो लोग CSAT क्लियर नहीं करते उनके क्लियर ना करने के पीछे क्या कारण है, एंड साथ ही साथ क्या चीजें हैं जो हमें करनी है आने वाले महीनों के अंदर ताकि हम CSAT को अच्छे से क्लियर कर पाएं एंड कहीं ना कहीं जो हमें मेंस की तरफ आगे बढ़ना है इसके बाद, ठीक है, हमारे गोल के एक कदम आगे जाना है, उसमें आपको ये पर्टिकुलर वीडियो बहुत ही हेल्पफुल हुई होगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आई होप आपको आज का लेक्चर अच्छे से समझ आया होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.